नमस्कार दर्शकों, astro tak में आपका स्वागत है। मैं आचार्य जे.पी. सिंह और आज विशेषतः हम बात करना चाहेंगे श्राद्ध पक्ष की, कि श्राद्ध पक्ष पंद्रह दिन के ही क्यों होते हैं और इसका क्या महत्व है। अब सबसे पहली बात देखिए, आप लोग सभी ज्ञानी लोग हैं, क्योंकि कारण क्या है, आप astro tak से जुड़े हुए हैं और astro tak के दर्शक सारे ज्ञान को संजो के रखते हैं, क्योंकि उन्हें सब पता है, क्योंकि वह जुड़ते हुए हर कार्यक्रम को, हर चीज़ को सुनते रहते हैं, जानते रहते हैं। और यही महत्ता है astro tak की कि वह भारतीय संस्कृति, सनातन संस्कृति का पूर्णतः से प्रचार करता है, पूर्णतः से उसका ज्ञान विस्तृत रूप से हमें देता है। अब हम सबसे पहली बात समझ लेते हैं कि पितृपक्ष है क्या और इसे श्राद्ध पक्ष क्यों कहा जाता है। देखिए, श्राद्ध का शाब्दिक अर्थ अगर हम ले लें तो सबसे पहली बात आती है श्रद्धांजलि, श्रद्धा पुष्प अर्पित करने का समय। तो पंद्रह दिन का वह समय जिसमें हम श्राद्ध करें, क्योंकि पक्ष अगर कहा जाए तो दो पक्ष हैं, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष। अब यहाँ पर यह जो पक्ष है ये कृष्ण पक्ष से शुरू होकर, हम कहें तो पूर्णिमा से शुरू होकर अमावस्या की तरफ बढ़ता है। तो इस पक्ष में पंद्रह दिन होते हैं। अब पंद्रह दिन का ये पक्ष, क्योंकि जो चंद्र की कलाएं बढ़ती हैं तिथियों के आधार पर, इसलिए पंद्रह दिन का होता है। अब ये पंद्रह दिन का ही क्यों मनाया जाता है? अगर हम इसे दो दिन ही दे दें कि श्राद्ध दो दिन मनाया जाएगा तो थोड़ी सी दिक्कत हो जाएगी, टेक्निकली प्रॉब्लम आ जाएगी। वो क्या है वो छोटा सा आपको समझा दूं कि किसके, अगर कि हमारे ही मान लीजिए बड़े बुजुर्गों की हम बात करते हैं तो किस तिथि पर वह गए, इसकी गणना के आधार पर हम उनका श्राद्ध मनाते हैं। उदाहरणार्थ, अगर प्रथम तिथि पर कोई व्यक्ति का देहांत हुआ है तो प्रथम श्राद्ध उनका होगा, और अष्टमी को हुआ तो उनका अष्टम श्राद्ध होगा, और अगर द्वादशी पे हुआ तो द्वादश श्राद्ध उनका होगा। इसलिए ये पंद्रह दिन का पक्ष लिया गया कि सबके श्राद्ध मनाए जा सकते हैं। अब इसी में एक प्रश्न छुपा हुआ है जो आप में से कई लोगों का होगा कि हमारे बुजुर्गों का, बड़ों का हमें तो पता ही नहीं कि वो किस स्थिति पर गए हैं। तो इसीलिए हमारे शास्त्रों में, हमारे ऋषि मुनियों ने इसका भी समाधान हमें दिया कि हाँ, हम जिनकी भूल चूक से श्राद्ध हमें नहीं पता या जिनका हमें ज्ञात नहीं है कि किस तिथि पर गए हैं, उनका हम अमावस्या तिथि पर श्राद्ध कर सकते हैं। दूसरी बात, सबसे महत्वपूर्ण बात इससे अब एक और निकल कर आती है कि श्राद्ध पक्ष में सबसे महत्वपूर्ण क्या है कि हम इसकी यहाँ पितरों को प्रसन्न कर सकें। कहा जाता है शास्त्रानुसार भी कि इस समय पितृ हमारे धरती पर विचरण करते हैं। जैसे हम पहले आपको बता चुके हैं कई बार कई चीज़ों के अंदर कि इस समय अगर श्रावण मास में देखा जाए तो शिव धरती पर वास करते हैं, ये गणपति उत्सव गया तो इसमें गणपति धरती पर वास करते हैं। तो पृथ्वी लोक, भूलोक, मृत्यु लोक पर हमारे जो पितृ हैं इस समय वास करते हैं, हमारे समीप होते हैं, तो उन्हें प्रसन्न करना, उनके लिए तर्पण करना हमारा दायित्व हो जाता है। क्यों? क्योंकि जब अगर हम टेक्निकली भी अगर आप देख लें कि हम अपने पूर्वजों से सारे हक लेने के हकधिकारी हैं, उनकी संपत्ति, उनका सब कुछ, तो उनके लिए श्रद्धांजलि देना, उनके लिए पूजन यापन करना हमारा ही दायित्व हो जाता है। अब उदाहरण के लिए सबसे महत्वपूर्ण बात समझ लीजिए कि हमारे पितरों की अगर मान लीजिए किसी की गति नहीं हो रही है, तो इस समय आपके किए हुए तर्पण से, आपके किए हुए पूजन से उनको सदगति मिलती है। तो इसलिए श्राद्ध पक्ष का ये महत्व हो जाता है कि आप अपने पितरों को श्रद्धांजलि अर्पित करें और इसका लाभ भी ले सकते हैं, क्योंकि Pitra Dosh आपकी पत्रिका में अगर इंगित हो जाता है तो आप जान लीजिए आपको बहुत सारी समस्याओं से जुड़ना पड़ता है, जैसे संतान उत्पत्ति ना होना, व्यापार का ना चलना, ग्रह कलेश होना, मानसिक प्रताड़ना में रहना, रोगग्रस्त रहना, ये सारी चीज़ें ही Pitra Dosh से इंगित की जाती हैं। अगर आपको पत्रिका का नहीं ज्ञान, आप मान लीजिए आपको आपकी पत्रिका का ज्ञात ही नहीं कि जन्म समय क्या है और आप इन समस्याएं से जूझ रहे हैं, तो समझ लीजिए आपकी पत्रिका में Pitra Dosh है। तो ये एक अच्छा मौका है, अच्छा समय है जिसमें आप अपने पितरों को प्रसन्न कर सकते हैं, इन दोषों से मुक्ति पा सकते हैं। तो क्यों ना इस पत्र पितृपक्ष का हम लाभ लें और अपने पितरों का आशीर्वाद ले लें। धन्यवाद, नमस्कार।
Astro Tak app पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।